याद है जब आपने पहली बार jurassic Park देखा था और स्क्रीन पर सबसे पहला डायनासोर का दर्शन हुआ था? कितना शानदार, कितना बड़ा, कितना मेजेस्टिक, आसमान को छूने वाला गर्दन लेकर ऊंचे ऊंचे पेड़ों से पत्ते खाने वाला डायनासोर। जी हाँ, brachiosaurus. Hello everyone, welcome to my channel. स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में जहां हम बात करते हैं dinosaurs के बारे में। मेरा नाम है शुभजीत और मैं आपको लेके जाता हूं एक ऐसी अनोखी दुनिया में जहां हम इंसान तो क्या, हमारे पूर्वज भी पैदा नहीं हुए थे और तब दुनिया पर राज था dinosaurs का। हम Jurassic Park फैंस के मन में brachiosaurus एक अलग ही जगह लेकर बैठा है, मतलब दिल का बहुत करीब है। इसीलिए जब फॉलन किंगडम में वो brachiosaurus लावा में मर जाता है तब तो सारे फैंस के दिल टूट ही गए होंगे। मगर आपको कैसा लगेगा अगर मैं आपको बताऊं कि जिस डायनासोर को आप brachiosaurus सोच के इतना सारा प्यार दिया वो असल में brachiosaurus है ही नहीं। तो चलिए सुनते हैं brachiosaurus की असली कहानी। 1903 में brachiosaurus का नामकरण सबसे पहले किया गया था एल्मर रिग्स के द्वारा। नॉर्थ अमेरिका के कोलोराडो से एक नया बड़ा सा sauropod डायनासोर का एक इनकम्प्लीट स्केलेटन मिला था, जो उस समय सबसे बड़ा डायनासोर के फॉसिल्स में से एक था। इस स्केलेटन का खोपड़ी मिला नहीं, मगर ये एक अनोखा आविष्कार था। इस डायनासोर के सामने के पैरों के हड्डियां यानी कि humerus साइज में पीछे के पैर का थाई बोन यानी कि femur का बराबर था, इसीलिए ये डायनासोर giraffe की तरह सीधे खड़ा हो सकता था। इसीलिए इस डायनासोर का नामकरण किया गया brachiosaurus altithorax. Brachiosaurus शब्द का मतलब होता है आर्म लिजर्ड। इतना अनोखा होने के बावजूद ये फॉसिल इनकम्प्लीट था, इसीलिए किसी भी म्यूजियम में इस डायनासोर के स्केलेटन को माउंट नहीं किया गया और तब ये उतना ज्यादा पॉपुलर भी नहीं था। फिर कुछ साल बाद अफ्रीका के तंजानिया में टेंडागुरु फॉर्मेशन से निकला एक और नया बड़ा सा sauropod डायनासोर का फॉसिल। 1914 में इस डायनासोर को ऑफिशियली डिस्क्राइब किया गया। जर्मन पैलियोन्टोलॉजिस्ट वर्नर जैनिश को इस नए फॉसिल के साथ अमेरिका से पाया गया वो पुराने brachiosaurus का काफ़ी सिमिलरिटीज मिले।
उसने सोचा कि दोनों dinosaurs एक ही जीनस के हैं, इसीलिए उन्होंने इस नए डायनासोर का नाम दिया brachiosaurus brancai. अफ्रीका से मिला इस डायनासोर का स्केलेटन और खोपड़ी काफ़ी अच्छा कंडीशन में था, इसीलिए इसे एक शानदार तरीके से बर्लिन के नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम में डिस्प्ले किया गया। और 1990s में टाइटेनोसॉर प्रजाति के डायनासोर के आविष्कार होने के पहले तक इसी को पृथ्वी का सबसे बड़ा डायनासोर माना जाता था। और जल्द ही brachiosaurus brancai को ही मूवीज में, टेलीविजन में और किताबों में brachiosaurus के लिए स्टैंडर्ड माना जाने लगा। जी हाँ, jurassic Park का brachiosaurus भी इस brachiosaurus brancai के ऊपर ही आधारित है। brachiosaurus सुनते ही जो डायनासोर आपके दिमाग में आता है, ज्यादा चांसेस है कि वो brachiosaurus brancai है। मगर 1980s में brachiosaurus altithorax और brachiosaurus brancai के सिमिलरिटीज पर सवाल उठा। पैलियोन्टोलॉजिस्ट ग्रेगरी पॉल ने दोनों dinosaurs के फॉसिल्स को अच्छी तरह से स्टडी करके बताया कि इन दोनों dinosaurs में कई सारे डिफरेंसेस थे। फिर उन्होंने 1988 में brachiosaurus brancai को एक नया नाम देने का प्रपोजल दिया, जो है giraffatitan. उस समय ज़्यादातर साइंटिस्ट्स इस नए नाम को मानने के लिए तैयार नहीं थे, पर अमेरिका और अफ्रीका के इन दोनों सॉरोपॉड्स के बीच में और भी डिफरेंसेस धीरे-धीरे सामने आने लगे। 1998 में एक रहस्यमय इनकम्प्लीट sauropod खोपड़ी का डिस्क्रिप्शन पब्लिश हुआ। ये खोपड़ी बहुत साल पहले अमेरिका के कोलोराडो से ही मिला था। ये खोपड़ी पहले था पैलियोन्टोलॉजिस्ट ओथनियल चार्ल्स मार्श के कलेक्शन में। मार्श ने इसे ब्रोंटोसॉरस का खोपड़ी सोचा था, मगर 1998 में यह देखा गया कि यह खोपड़ी ब्रोंटोसॉरस का नहीं बल्कि एक अमेरिकन ब्रैकियोसॉर का है और मोस्ट प्रोबेबली ये brachiosaurus altithorax का ही खोपड़ी है। अफ्रीका के ब्रैकियोसॉर स्पीशीज यानी कि giraffatitan के साथ इस खोपड़ी का कुछ डिफरेंसेस था। जैसे कि आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, बाईं तरफ brachiosaurus के स्कल में मुंह और सर के ऊपर वो हेलमेट जैसा हिस्सा के बीच में जो स्लोप है वो काफी स्मूथ है। दाईं तरफ giraffatitan के स्कल में वो स्लोप और भी ज्यादा है। और फिर आखिरकार 2009 में पेलियोन्टोलॉजिस्ट माइकल टेलर ने अमेरिका और तंजानिया के ब्रैकियोसॉर स्पीशीज के बहुत फॉसिल्स का डिटेल्ड स्टडी पब्लिश किया। इस स्टडी से यह पता चला कि करीबी रिश्तेदार होने के बावजूद अमेरिका और तंजानिया के ब्रैकियोसॉर्स में कई सारे डिफरेंसेस है।
इन डिफरेंसेस के वजह से दोनों को अलग-अलग प्रजाति घोषित किया गया। अमेरिका का brachiosaurus ऑल्टाइथोरैक्स का नामकरण पहले ही हुआ था, इसीलिए उसका नाम नहीं बदला। मगर अफ्रीका का ब्रैकियोसॉर जो ज़्यादा पॉपुलर है उसका नाम बदलकर वही ग्रेग पॉल का दिया हुआ नाम रखा गया, giraffatitan brancai. तो अब जब ये तय हो गया है कि ये दोनों अलग स्पीशीज के dinosaurs थे, तो चलिए इनके बीच में डिफरेंसेस को देख लेते हैं। brachiosaurus और giraffatitan दोनों करीब एक ही समय यानी कि लेट jurassic पीरियड में रहते थे। इन दोनों dinosaurs के स्कल्स में डिफरेंस मैंने पहले ही बताया है। इसके अलावा उनके शरीर में भी कुछ डिफरेंसेस है। brachiosaurus का शरीर giraffatitan से थोड़ा सा ज़्यादा लंबा है और पूंछ भी थोड़ा सा ज़्यादा लंबा है। इसके अलावा brachiosaurus का शरीर ज़्यादा चौड़ा और बल्की था, giraffatitan ज़्यादा स्लेंडर और पतला था, कुछ कुछ giraffe जैसा। और पहले सोचा जाता था कि ये दोनों dinosaurs एक दूसरे के सबसे करीबी रिश्तेदार थे, मगर बाद में brachiosaur फैमिली के dinosaurs को और स्टडी करने के बाद ये पता चला है कि इन दोनों dinosaurs एक दूसरे से काफ़ी अलग थे और करीबी रिश्तेदार भी नहीं थे। तो शायद असलियत में ये दिखने में भी काफ़ी अलग होते थे। आखिर हमारे पास इनके सिर्फ स्केलेटन्स ही है, इनके शरीर पर किस तरह के सॉफ्ट टिश्यूज थे, ये किस रंग के थे, वो सब कुछ हमें बिल्कुल भी पता नहीं। तो अब हम जान चुके हैं कि brachiosaurus अलग है और giraffatitan अलग है, और जिस dinosaur को हम पॉपुलरली brachiosaurus नाम से जानते हैं वो असल में brachiosaurus नहीं है, वो giraffatitan है। तो अब इसका परिणाम क्या होगा? इसका मतलब होता है कि jurassic Park और Jurassic World का प्यारा brachiosaurus असल में giraffatitan है, और इसके साथ साथ jurassic फ्रेंचाइजी के brachiosaurus को लेकर कुछ शिकायतें भी है। Jurassic Park के brachiosaurus का नाक के छेद सर के ऊपर होता है, जो कॉन्सेप्ट अब गलत माना जाता है। giraffatitan के खोपड़ी के ऊपरी हिस्से में बड़े-बड़े नेजल ओपनिंग्स है, इसीलिए बहुत पहले ये सोचा जाता था कि इस dinosaur के नाक के छेद सर के ऊपर है और ये प्राणी इतना ज़्यादा वजनदार होने के वजह से ज़्यादातर समय पानी में डूबा रहता था और सिर्फ ये नॉस्ट्रिल्स पानी के ऊपर रहते थे सांस लेने के लिए। मगर बाद में ये थ्योरी बिल्कुल गलत साबित हुआ। बाद में स्टडी से पता चला है कि giraffatitan पूरी तरह से ज़मीन पे रहने वाला जानवर था और नेजल ओपनिंग सर के ऊपर होने के बावजूद नाक के छेद नाक के जगह में ही थे।
और दूसरी बात यह है कि jurassic फ्रेंचाइजी के मूवीज में brachiosaurus यानी कि giraffatitan के पैर कुछ हाथी जैसे दिखते हैं, मगर असलियत में giraffatitan के सामने के पैरों में एक ही बड़ा सा नाखून था और पीछे के पैरों में सिर्फ तीन बड़े नाखून थे। इसीलिए ये चीज़ भी मूवीज में गलत दिखाया गया है। Jurassic Park का brachiosaurus असल में giraffatitan है, वो तो ठीक है, मगर क्या इसका मतलब हम अपना प्यारा brachiosaurus से प्यार करना छोड़ दें? बिल्कुल भी नहीं। brachiosaurus हो या giraffatitan, पहला डायनासोर दिखने का वो सीन आइकॉनिक था, आइकॉनिक है और आइकॉनिक रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में आज से साढ़े छह करोड़ साल पहले।
इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए और subscribe बटन को तो यार ऐसे दबाओ जैसे कि तुम्हारा हाथ नहीं डायनासोर का पंजा हो। और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस कर देना।